Hello friends, this is doctor Aditi Jain and you all are welcome to my YouTube channel Gyan Varidhi. आज हम Reliability, जिसको विश्वसनीयता कहते हैं, उसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। किसी भी परीक्षण की जो मुख्य विशेषताएं होती हैं उसमें Reliability जो है वो सर्वप्रथम आती है। अगर किसी भी परीक्षण को आपको मानकीकृत करना है, स्टैंडर्डाइज करना है, तो उसका रिलायबल होना बहुत ज़रूरी है। अब Reliability है क्या? एक परीक्षण को हम बार बार प्रयोग करें तो भी अगर उसमें अंक जो हैं वो समान रहते हैं तो उस परीक्षण को विश्वसनीय कह सकते हैं। जैसे हमने कोई एक बच्चा लिया, एक हमारा सब्जेक्ट है वो हमने लिया, उस सब्जेक्ट के ऊपर हमने एक टेस्ट एडमिनिस्टर किया आज की डेट में। आज मान लीजिए हमने आज की डेट में एक टेस्ट को बच्चे के ऊपर एडमिनिस्टर कर दिया, मतलब प्रशासित कर दिया। अब इस बच्चे ने इस टेस्ट में जो मार्क्स लिए वो सपोज 68 थे, ठीक है। अब यही टेस्ट दोबारा से हम कल या थोड़े दिन बाद हमने उसको फिर से अप्लाई कर दिया। सपोज हमने 30 को इस टेस्ट को दोबारा से इस ही बच्चे के ऊपर अप्लाई कर दिया। अब अगर इस बच्चे के मार्क्स लगभग 68 रहते हैं, 69 भी हो सकते हैं, 67 या 66 तक वेरी करें, तो भी हम ये कह सकते हैं कि ये टेस्ट विश्वसनीय है, क्योंकि दोनों बार हमने जब इसको प्रशासित किया तो इस बालक के मार्क्स जो थे वो बराबर रहे। लेकिन अगर ये कंडीशन थोड़ी चेंज हो जाती है और जो छात्र के मार्क्स हैं वो सपोज़ 68 के स्थान पर 80 आ जाते हैं या बहुत कम हो जाते हैं, मतलब 50 हो गए या कुछ बहुत ज़्यादा वेरिएशन आ गया उसके मार्क्स में, तो ऐसा परीक्षण कभी भी विश्वसनीय नहीं माना जाता। अब इसकी Definition देते हुए एनास्टेसी ने कहा कि यदि किसी परीक्षण पत्र में विभिन्न अवसरों पर या एक ही प्रकार के विभिन्न परीक्षण पदों में किसी परीक्षार्थी के प्राप्तांकों में एक रूपता होती है तो वह परीक्षण पत्र विश्वसनीय कहलाता है। तो ये मैंडेटरी है। अब यहाँ पर एक बच्चे का हमने एग्जाम्पल लिया, ये एक बच्चा भी हो सकता है या एक ग्रुप भी हो सकता है। तो जो उसके मार्क्स हैं उनमें अगर कंसिस्टेंसी दिखाई देती है, हम इसको क्या कहते हैं, कंसिस्टेंसी ऑफ स्कोर्स, मतलब अंकों की या प्राप्तांकों की स्थिरता। जितने प्राप्तांक स्थिर हैं दोनों बार के टेस्ट में, उतना ही ज़्यादा हमारा परीक्षण विश्वसनीय है। अब हम बात करते हैं उन विधियों की जिनके द्वारा टेस्ट की Reliability को डिटरमाइन या निर्धारित किया जाता है। मूल रूप से ये चार होते हैं, जैसे टेस्ट रीटेस्ट मेथड, दूसरा है पैरेलल फॉर्म मेथड, थर्ड है हमारा split half method and fourth है मेथड ऑफ रैशनल इक्विवेलेंस। आपके एग्जाम में भी अगर ये आता है तो I would suggest कि आप इसको हमेशा पहले किसी ट्री टाइप स्ट्रक्चर फॉर्म में या किसी भी तरह से आप फ्लो चार्ट के थ्रू या कैसे भी इसको पिक्टोरियल फॉर्म में दर्शाएं, जिससे आपके मार्क्स आपको अच्छे मिल सकें, क्योंकि ऐसे रिफ्लेक्शन में टीचर को ये समझ में आ जाता है कि आप इसके बारे में कितना जानते हैं।
So now we are going to start with test retest method, परीक्षण पुनः परीक्षण विधि। जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, इसमें एक ही परीक्षण होता है जिसे दो अवसरों पर एक ही व्यक्ति अथवा एक ही समूह पर समान स्थितियों में प्रशा सॉरी दिस इज नॉट प्रकाशित, इट इज़ प्रशासित, मतलब एडमिनिस्टर किया जाता है। ठीक है, एक ही टेस्ट को दो अलग अलग अवसरों पर एक ही व्यक्ति या एक ही समूह पे हम प्रशासित करते हैं। तो जो दोनों अवसरों पर उनके प्राप्तांक हैं उनमें सहसंबंध गुणांक ज्ञात किया जाता है और जो वो गुणांक होता है वही विश्वसनीयता गुणांक कहलाता है या फिर स्थिरता गुणांक भी हम उसको कहते हैं। इसके गुण देख लेते हैं। गुण में पहला गुण इसका है कि ये बहुत सरल और मितव्ययी है, क्योंकि एक बार बनाना है, एक ही टेस्ट बनाना है, उसी को अप्लाई करना है, तो इसको बनाना भी इजी है और उसको यूज़ करना भी इजी है। मितव्ययी किस सेंस में कि धन में और समय की दोनों ही तरह से ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहता है, कॉस्ट इफेक्टिव रहता है। देन अधिक सुविधाजनक है, क्योंकि आपको बार बार किसी चीज़ को बताना नहीं है, समझाना नहीं है और एक ही तरह से उसका इवैल्यूएशन होना है, तो ये सुविधाजनक भी हो जाता है। लेकिन उसके साथ उसमें कुछ दोष भी हैं, जैसे पूर्व साहचर्य या पुनः स्मरण। जब हम छात्रों को एक टेस्ट एक बार दे देते हैं तो उसमें जब दूसरी बार टेस्ट दिया जाता है तो उनके मार्क्स जो हैं वो हमेशा हाई हो जाते हैं, क्योंकि कुछ मैच्योरेशन, कुछ लर्निंग, कुछ प्रैक्टिस, ये सब चीज़ें उनके रिजल्ट्स को इफ़ेक्ट करती हैं। और यदि हम छः महीने का उसके बीच में गैप ले लेते हैं तो वहाँ पे मैच्योरिटी आ जाती है और एक्सपीरियंस आ जाता है, तो ये थोड़ा सा इसमें दोष उत्पन्न कर देते हैं। अब दोष को जो इम्प्रूव करने की हम बात करेंगे तो उसमें हम क्या कर सकते हैं कि ये जो डिफरेंस हमें लेना है दो टाइम पर उस टेस्ट को करने का, तो वो चार से छः सप्ताह का अंतराल हो, मतलब एक या डेढ़ महीने का आप गैप रखें, उससे प्रैक्टिस इफेक्ट भी नहीं आएगा, मैच्योरेशन भी नहीं होगी और लर्निंग इफेक्ट भी कम इफेक्ट करेगा। और पदों की संख्या जो है वो हमें प्रायः अधिक रखनी चाहिए, ज़्यादा होगी तो लर्निंग इफेक्ट कम होगा। दूसरा जो हमारा मेथड आता है वो है पैरेलल फॉर्म मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें एक परीक्षण को दो भागों में, मतलब आ, इसमें एक ही परीक्षण के दो भाग हम विकसित करते हैं, मतलब जो दो इक्वल फॉर्म्स होंगी, पैरेलल मतलब दोनों इक्विवेलेंट होंगी, दोनों में जो क्वेश्चंस हैं वो भी समान होंगे, उनके मार्क्स भी इक्वल होंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी इक्वल होंगे और उनका कठिनाई स्तर भी एक ही तरह का होगा। इस तरह के दो समकक्ष प्रारूपों की रचना हम करते हैं और ये बेसिकली पुनर्परीक्षण जो है हमारा पहला टेस्ट रीटेस्ट मेथड, पर परीक्षण एवं पुनर्परीक्षण जो मेथड है उसका विकसित रूप है। इसमें दो समकक्ष प्रारूपों की रचना करते हैं और ये प्रारूप जो होते हैं वो अगर पूरी तरह से भी आपके समरूप नहीं है तो सामान्यतः समतुल्य होते हैं, लगभग इक्विवेलेंट रहते हैं। किस आधार पर? विषय वस्तु, मानसिक संक्रिया, प्रकार्य, कठिनाई स्तर आदि के आधार पर। इन दोनों प्रारूपों को एक ही समूह पर भिन्न भिन्न अवसरों पर प्रशासित किया जाता है और दोनों ही अवसरों के प्राप्तांकों के मध्य हम सहसंबंध ज्ञात कर लेते हैं और इसका जो गुणांक होता है उसको समतुल्यता गुणांक या कोएफिशिएंट ऑफ इक्विवेलेंस के नाम से जानते हैं। इसके गुणों की जब हम बात करते हैं तो इसमें जो हमारा पहले दोष था कि स्मृति का इफेक्ट आता है, अभ्यास का इफेक्ट आता है, अनुभव का इफेक्ट आता है, तो वो जो हैं वो कम हो जाते हैं उन सब चीज़ों के प्रभाव। और तात्कालिक अनुक्रम भी इसका संभव है, मतलब हम एकदम से उसको नए टेस्ट को एडमिनिस्टर कर सकते हैं, दोनों टेस्ट को साइमल्टेनियसली हम एडमिनिस्टर कर सकते हैं, हमें बीच में टाइम लैप्स करने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि हमारे लिए प्रॉब्लम होती है कि बार बार उसी सैंपल को अवेलेबल हो पाना मुश्किल हो जाता है, तो ये समस्या हमारी इसमें सॉल्व हो जाती है। लेकिन इसके भी कुछ दोष हैं, जैसे दो समकक्ष प्रारूपों की रचना करना एक बहुत जटिल काम है, क्योंकि एक पेपर बनाना आसान रहता है लेकिन उसी के समतुल्य दूसरा प्रश्न पत्र निर्माण करना एक जटिल काम हो जाता है और विषय वस्तु समान होने के कारण कहीं ना कहीं अभ्यास की कुछ ना कुछ इफेक्ट हमें देखने के लिए अब भी मिल जाते हैं। थर्ड जो हमारा आता है वो है स्प्लिट हाफ मेथड। इसमें क्या होता है, इसमें एक परीक्षण को दो समान भागों में विभाजित कर लिया जाता है। मतलब यहाँ पर परीक्षण एक ही होगा और उस परीक्षण को दो समान भागों में विभाजित कर लिया जाएगा। समान भागों में मतलब जैसे प्रश्नों की संख्याओं को देखते हुए उन्हें दो समान भागों में और कठिनाई स्तर के आधार पर भी हम दो समान भागों में उनको विभाजित कर लेते हैं। अब जब गति परीक्षण की हम बात करते हैं, स्पीड टेस्ट अगर हमारा है, तो उसमें जो डिफ़िकल्टी लेवल होता है वो हमेशा समान रहता है प्रश्नों का, तो उनको विभाजित करने में तो कोई दिक्कत आती ही नहीं है। लेकिन जब हम पावर टेस्ट, शक्ति परीक्षण के विषय में जब हम बात कर रहे हैं, तो उनको आरोही क्रम में पहले हम व्यवस्थित कर लेंगे, ईजी से डिफ़िकल्ट की ओर हम कर लेंगे, उसके बाद हम उसको दो भागों में विभाजित करेंगे। अब ये दो भागों में विभाजित करने के लिए प्रायः हम इवन ऑड करके ले लेते हैं, जैसे वन थ्री फाइव सेवन ये जो नंबर है उनको एक तरफ ले लेंगे, ये सब ऑड हो गए। Then two four six eight ये जो नंबर्स हैं इस पर जो प्रश्न आ रहे हैं उनको हम दूसरे टेस्ट में ले लेंगे। अब क्या करना है, इन दोनों परीक्षणों को एक एक करके परीक्षार्थियों को दिया जाएगा और जो प्राप्तांक हैं उनमें सहसंबंध ज्ञात कर लिया जाएगा। लेकिन अब क्या हुआ है कि आपने दोनों टेस्ट जो दिए वो दो ग्रुप्स में दिए, ठीक है। अब दोनों ही ग्रुप्स के जो डेटा आए वो हाफ हाफ टेस्ट के थे, पूरा टेस्ट आपका एक साथ पे डेटा आपके पास नहीं आया। तो इसके जो गुणांक होते हैं उनको अर्ध विच्छेदित विच्छेदित परिणाम कहते हैं। जो गुणांक हमें प्राप्त हुए वो अर्ध विच्छेदित थे, मतलब स्प्लिट हाफ किया था ना, तो हाफ ही हमें परिणाम मिले, गुणांक जो आए।
अब उनको पूर्ण गुणांक में परिवर्तित करने के लिए हम स्पीयरमैन के ब्राउन प्रोफेसी फॉर्मूला का यूज़ करते हैं। अब इस फॉर्मूला को हम समझ लेंगे। ये हमारा फॉर्मूला है जो उसमें आरसी जो है वो है हमारे पूर्ण परीक्षण की विश्वसनीयता गुणांक, और टू आर, आर क्या है, अर्धविच्छेदित जो परीक्षण है उसका विश्वसनीयता गुणांक। हमने इन दोनों टेस्ट के जो परिणाम थे, प्राप्तांक थे, उनको आपस में कोरिलेशन कर निकाल लिया उनका, और फिर जो हमारा कोरिलेशन आया क्योंकि वो आधे टेस्ट का था तो हमने उसको टू आर कर दिया और साथ में वन प्लस आर भी इसमें ऐड किया जाएगा और इससे इसको डिवाइड कर देंगे। तो अब यहाँ पर जो हम कोरिलेशन निकाल रहे हैं उसकी जो विधियाँ थी हमारी वो कौन सी थी, पहले कार्ल पियर्सन मेथड से निकाला था या रैंक डिफरेंस मेथड से निकाला था, जो हमने अर्धविच्छेदित परीक्षणों का गुणांक निकाला, और इसको डबल करने के लिए हमने स्पीयरमैन ब्राउन प्रोफेसी फॉर्मूला का प्रयोग किया जो ये है। अब इसके भी कुछ गुण और दोष हैं। पहला कि अभ्यास, अनुभव, पदों की सुपरिचितता आदि इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहती, क्योंकि एक ही टेस्ट को दो भागों में विभाजित किया तो इन सब का इफेक्ट खत्म हो जाएगा। समय और धन की बचत होती है क्योंकि एक ही टेस्ट बनाना है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। थकान, नीरसता आदि का कोई प्रभाव नहीं होता क्योंकि आपने एक बार टेस्ट लिया तो कंडीशंस डिफरेंट होती हैं, दूसरी बार लेते हैं तो बच्चों की कंडीशंस अलग होती हैं, तो हमारे इफ़ेक्ट्स उस पर, हमारे प्राप्तांकों पर उसके इफ़ेक्ट दिखाई देते हैं। देन अब इसके दोषों की जब हम बात करते हैं तो किसी भी टेस्ट को इक्वली भाग में विभाजित कर पाना बहुत सरल काम नहीं होता, क्योंकि हर चीज़ को दो भागों में विभाजित करके आप नहीं कर सकते। वहाँ अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग पद निर्धारित किए गए थे और अब उनको बांट दिया है तो वो सही से नहीं बंट पाते हैं। दूसरा, विभाजन विधि परिवर्तित होने से गुणांक भी विभिन्न हो सकते हैं। जैसे अभी हमने इवन ऑड से विभाजित किया, अगर हम शुरू के 50 और बाद के 50 ले लें या बीच-बीच में से 10-10 का सेट बना के निकाल लें, तो वो जब हम लोग वहाँ पे विभाजन विधि हमारी चेंज करेंगे तो उसी के साथ गुणांक भी हमारा चेंज हो जाएगा। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जब यहाँ आती है वो ये होती है कि अगर आपके पद जो हैं वो 20 से कम हैं तो यह विधि बिल्कुल भी कार्य नहीं कर पाती ठीक से, तो हमें ये इस विधि का प्रयोग ऐसी अवस्था में नहीं करना है। हमारा जो लास्ट मेथड है वो है मेथड ऑफ रैशनल इक्विवेलेंस, तार्किक। हम लोग यहाँ पे वो देखते हैं इनका कि कितने इक्विवेलेंट ये हैं। अब ये जो विधि थी वो कूडर रिचर्डसन के द्वारा दी गई थी, इसलिए इसको कूडर रिचर्डसन विधि भी कहते हैं। इसमें अंतःपद संगति, मतलब जो हमारे पद हैं वो आपस में कितने ज़्यादा एक दूसरे से संगति रखते हैं, कितनी कंसिस्टेंसी है उनके बीच में, ये देखता है, इसलिए इसे अंतःपद संगति के नाम से भी जाना जाता है।
इस परीक्षण में होता क्या है कि जितने भी पद हैं सम, इस परीक्षण के, उनमें पारस्परिक रूप से सहसंबंध स्थापित किया जाता है। सहसंबंध मतलब जितने भी पद हैं वो आपस में एक दूसरे से कितना कोरिलेट कर रहे हैं। अगर पद कोरिलेट कर रहे हैं, उनमें सजातीयता है, तो हमारा पेपर जो है वो होमोजीनियस है, एक ही तरह की चीज़ों को देख रहा है। और अगर ऐसा नहीं है तो हमारा जो पेपर है वो हिट्रोजीनियस है। और ये जो आपका आ, पेप हम मेथड लगाते हैं कूडर रिचर्डसन, ये तब ज़्यादा इफेक्ट मतलब हाई आता है जब हमारा पेपर जो है वो सजातीय आए, उसमें सजातीयता की विशेषता हो और पारस्परिक आधार पर परिवर्तनीयता या आंतरिक संगति हो, तो ऐसा पेपर का जो विश्वसनीयता गुणांक आएगा वो हमारा हमेशा उच्च आएगा। इसका प्रयोग हम ज़्यादातर तब करते हैं जब हमारे उत्तर डाइकोटोमस होते हैं, मतलब हाँ या ना में उत्तर देना है या सही गलत में उत्तर देना है। जब हमारे पास केवल दो ऑप्शंस होते हैं जिनमें हमें एक का चयन करना होता है, उस समय पर हम मेथड ऑफ रैशनल इक्विवेलेंस का प्रयोग करते हैं। अब इसमें जो हम निकालते हैं इक्विवेलेंस, वो निकालने के लिए कूडर रिचर्डसन ने फॉर्मूला दिया। वो दो तरह के फॉर्मूले हैं। पहली बात जब उन्होंने कही के आर ट्वेंटी के नाम से उन्होंने फॉर्मूला दिया। के आर ट्वेंटी में उन्होंने कहा कि आप वैल्यूज़ को कैसे पुट करेंगे, n upon n minus one, n मतलब जो आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं कंप्लीट, ठीक है, n n upon one, then one minus P Q. P क्या है, जितने स्टूडेंट्स ने हर एक पद का हम यहाँ विश्लेषण कर रहे हैं, तो कितने लोगों ने कितने पदों पे करेक्ट आंसर दिया, ये करेक्ट आंसर का पूरा आपका एडिशन होगा, sum of correct answers. And Q जो है वो सम ऑफ इनकरेक्ट आंसर्स, जिन लोगों ने गलत उत्तर दिए हैं उन सभी लोगों के सभी पदों के जो हमारे उत्तर हैं उनको हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। और ये जो हमारा है वो एस डी है, ये मतलब हमारा विचलन है कि हम मीन से कितना विचलन हमारा हुआ है। देन अगेन नेक्स्ट फॉर्मूला जो दिया गया ये काफ़ी इजी फॉर्मूला था, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी सी त्रुटि रह जाती है, तो आ, इसलिए इसको प्रयोग इजी है इसलिए ज़्यादा प्रयोग करते हैं, पर बहुत ज़्यादा शुद्ध इसके रिजल्ट्स नहीं होते हैं। That is known as K R twenty one. इसमें भी एन आपका जो करेक्ट वो sorry total number of questions, then n minus one, again total number of questions minus one, then यहाँ पर uh, जो हमारा विचलन है उसको हमने लिखा है, then again total number of questions, P is again the number of correct answers by the students and number of incorrect answers by the student and divided by standard deviation again. अब इसके गुणों की हम बात करते हैं तो पदों में व्याप्त सजातीयता का सरल अध्ययन हो जाता है कि आपके जो प्रश्न हैं या पद हैं वो आपस में कितने कोरिलेट करते हैं, कितने सजातीय हैं, एक तरह के हैं। देन पदों का कठिनाई स्तर समान हो तो ये विधि जो है वो अधिक उपयोगी रहती है और साथ में आंतरिक संगति को ज्ञात करने का ये सबसे सरल तरीका है कि आपके जो क्वेश्चंस हैं वो कितने इंटरनली कंसिस्टेंट हैं। देन अब इसके दोषों की जब हम बात करते हैं तो परीक्षण की विश्वसनीयता से अधिक आंतरिक संगति का ज्ञान होता है इस फॉर्मूला को अप्लाई करने से, और उपलब्धि के विभिन्न रूपों के अध्ययन हेतु बनाए गए परीक्षणों की विश्वसनीयता के लिए उपयुक्त नहीं है। मतलब उपलब्धि में हम बहुत सारी चीज़ें हम देख सकते हैं। सपोज़ हमने मैथ्स का क्वेश्चन पेपर बनाया तो हम उसमें देखते हैं कि बच्चे को मैथ्स में डिवीजन भी आता हो, मल्टीप्लिकेशन भी आता हो, एडिशन भी आता हो, तो इस तरह के जो हम बात करेंगे तो उसके लिए सही नहीं है, क्योंकि जो हमारे क्वेश्चंस होंगे, पद होंगे, वो हिट्रोजीनियस हो जाएंगे, उनमें सजातीयता कम हो जाएगी और सजातीयता कम होते ही जो हमारा विश्वसनीयता का गुणांक है वो गिर जाएगा। इसलिए उस तरह के प्रश्न पत्र यदि हैं हमारे तो उनके लिए ये उपयुक्त नहीं है। होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर पूछें। Thank you.